यह फ्रेंचाइजी का फोर्थ पार्ट है, जबकि 2012 के अंदर आया था। फैमिली के बड़े होने के साथ में यह मूवी आगे बढ़ती है, जहां पर सबसे पहली मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग उसी स्कूल को देखते हैं जो कि इस बार भी अपने न लेने के लिए उसे अच्छी जगह पर रखने के लिए एक ड्रॉप बना देता है। इस बार यहाँ पर बड़े बड़े माउंटेन टूट जाते हैं, जहाँ पर स्क्वायर सीधा नीचे पहुंच के अर्थ को भी पहुंच जाता है। इस नाटक को पकड़ने के चक्कर में इस पर इतना तेज घूमता है कि और के जितने भी कॉन्टैक्ट थे अलग अलग हो जाते हैं। फ्रेंच ट्विस्ट मैंने के ऊपर हो जाता है, जो कि येलो इसी बात करता है। मैंने को यहाँ पर पीछे की बहुत चिंता होती है। ये मेरी के पास जो दोस्त है उसका लुस वह इतना स्ट्राइक नहीं है कि वह वक्त भी चीज का ध्यान रख सके। इसी के साथ में मैंने को यह भी पसंद नहीं था कि पीछे से इधर उधर ही घूमती रहेगी। जो हेली समझाती है मैंने को किया वह बड़ी हो चुकी है, वह अपने मन की मर्जी कर सकती है, या हम यह को देखते हैं। और इसी के साथ एक स्लॉट ही बहुत बड़ी फैमिली देखते हैं। यही श्लोक की फैमिली था कि दिया कुछ सिगरेट जाती है, जहां पर मैं नहीं और के लिए आती है। पता चलता है कि ये सारी फैमिली तो सेट की फैमिली है। इस लोग की फैमिली सेट को बताती है कि देखो हम तो तुमसे मिलने के लिए आए थे और यहाँ पर अपनी ब्रांडिंग को छोड़ते हैं, सभी का ध्यान सिर्फ इधर उधर होता है। तो यह फैमिली सेट की नजरों से छुपते भाग जाती है, जिसे एलिमेंट मोड आपको समझ जाती है। ये श्लोक की फैमिली सेट को उसकी ग्रैनी को देने के लिए आए हैं कि रानी की सारी टेंशन फिट संभाले। प्लेट को जब यह बात पता चलती है तो सिर्फ को भी थी नहीं होता है, उसकी फैमिली उसके साथ ऐसा कभी नहीं कर सकती, लेकिन जो भी हुआ उसके साथ उसकी करनी है। यह दूसरी तरफ हम पीसीज को देखते हैं जो कि फिर से घूमने के लिए निकल जाती है। हमें पता चलता है कि पीछे इसको एक महत्व बहुत पसंद है, उसका नाम नितिन है। उसे वह साइड बाय साइड देखती रहती थी। युद्ध से पूछता है कि क्या तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड नहीं हो, तो पीछे अभी भी एक ही यह बारे में बात कर रही थी कि वेतन कितना स्मार्ट है। बाई चांस पीछे उसका पैर फिसल जाता है और साइड से सीधी नीचे पहुंच जाती है। सीईओ के वेतन से बढ़ जाती है ठंडी उसके सामने आसुधा, लेकिन इसी मूवमेंट तो यहाँ मैं नहीं पहुंच जाता है। मैंने को लगता है कि इतना पीछे के बीच में कुछ चल रहा है, इसी कारण वह बीच इसको बहुत डांट देता है और पीछे इसको कहते हैं कि यहाँ से घर चलो। या जितने भी पीछे उसके दोस्त खड़े थे बाकी महत्व सभी फीचर्स पर हंसने लग जाते हैं। पीछे से इन बारिश होने के कारण वहां से निकल जाती है और मैंने क्यों पर चिल्लाती है कि आपने ऐसा क्यों किया, इसे अच्छा तो होता कि आप मेरे साथ कभी होते ही नहीं आए। यहाँ पर पीछे और मैंने की विशेषता नहीं दूर करने की कोशिश करती है, तभी यहाँ पर उसको पकाना शुरू हो जाता है। बड़ी दरार आती है। यह सारे एनिमल एक साइड में आना चाहते थे, लेकिन इससे पहले ही यह डर और बढ़ती गई। देखते ही देखते यहाँ पर पीछे स्वराली एक जगह पर रह जाती हैं और इसी के साथ मेंढक और सिर्फ एक iceberg पर रह जाती है। यहाँ से सारी माउंटेन नीचे गिर रहे थे और पानी के तेज बहाव के कारण यह तीनों काफी दूर निकल जाते हैं। मैंने जोर से चिल्लाता और कहता है कि सामने वाली ब्रिज पर तुम सब लोग जाओ और मैं तुम्हें वहीं मिलूंगा। फीचर सारी चीज का जिम्मेदार खुद को बताती है कि काश मैं उसे नहीं झगड़ा करती तो आप सब कुछ ठीक रहता। के कहती है कि तेरे को कोई नहीं टाल सकता है, ऐसा कुछ नहीं चल के कारण हुआ है और तुम्हारी डेट जरूर अपना वादा पूरा करेंगे, तो चलो हम यहाँ से चलना चाहिए। देखते ही देखते सारे एनिमल्स को की जान बचाकर निकलने लगती है। यहाँ पर मैंने दिया गौर सिर्फ वापस पीछे जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन पानी का बहाव इतना तेज था कि यह बिल्कुल नहीं पहुंच पाते हैं।
दूसरी तरफ पीछे इसको याद आता है या भी उसका दोस्त लुइस वापस से नहीं आया है, इसी कारण दोनों इसको ढूंढने के लिए जाती है। जो पीलुस नीचे कूदने से डर रहा था तो पीछे से मोटिवेट करती है, कहती है कि स्कूल में तुम्हें पकड़ लूंगी, यह मेरी ड्रैग। और सिर्फ जब एक तूफान में फंसे हुए थे तो तभी इनके बेड के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रभाव जाता है। यह लगता है कि आंसुओं की मौत तय है। कभी यहाँ का बड़ा सा तूफान स्क्रब को भी अपने साथ थोड़ा के लिए जाता है। सिर्फ को लगता है कि कोई भी नहीं बचेगा। यह पीस लुइस से बात करती है, जहाँ पर चीज को इस बात से टेंशन हो रही थी कि अभी तक उसके डैड वापसी नहीं है। यहाँ इन तीनों को अभी बीच मिल चुका था, इसी कारण यहाँ पर रेस्ट करने के लिए रुकते हैं। यहाँ आगे बढ़ने पर अब इन तीनों के पास में ना तो खाना था और पानी था, तभी दी है वो कोई पेट के अंदर से आवाज आती है और यह वास्तु ग्रहण की थी। बल्कि पॉइंट से ऐसे पायरेट्स क्योंकि दूसरे एनिमल्स को अरेस्ट कर लेते हैं और उन्हें अपने साथ मिला लेते हैं। इन पॉइंट्स के लीडर का नाम गढ़ था। वे विस्तारित यूजर्स को इंस्ट्रक्शन देता है कि इन सब के ऊपर कब्जा कर लिया और इसी के साथ में इन्हें यहाँ लेकर आ गए। यहाँ पर अपना इंट्रोडक्शन देते और कहता है कि तुम हम लोगों के साथ में मिल जाना चाहिए था, लेकिन मैं नहीं उसकी कोई भी बात नहीं मानता और कहता है कि हमें वापस हमारे घर जाना है। तो कट कहता है कि तुम घर पर बिल्कुल भूल जाओ, उसे यही तुम्हारा घर है। इसी के साथ अब मैंने डिपॉजिट पर अटैक होना शुरू हो जाता है। जब इन लोगों की आंख खुलती है तो ये तीनों एक दूसरे को बंद हुए देखते हैं। या तो ये गढ़ की टीम में मिल जाए या फिर इन्हें मार दिया जाएगा। तो सबसे पहले सेट को भेजा जाता है, लेकिन सेट को फिर वापस बुला के अब रानी को आगे भी जाना जाता है। ये सोचते हैं कि मैं इनको तो यह अपने साथ ही रख लेंगी क्योंकि मैंने खट्टा खट्टा महत्व जो कि बहुत काम आ सकता है। यहाँ पर एक स्माइल ऑन भी थी जिसका नाम शिरा था। हम देखते हैं कि रेनू यहाँ पर बार बार में अ अपने पेट को बुलाने लगती है जिसका नाम प्रेशस था। सबको मजाक लगता है कि गृहिणी पागल हो चुकी है। यहाँ पर डी है वो से इसको कहता है कि तुम मेरी डायरेक्शन के अंदर गोल गोल मोड यानी को यह लोग गिराने ही वाले थे कि तभी यहाँ पर टैगोर से अपने रस स्कूल देते। इसी के साथ में मैंने बिक्री हो गया था। वैली देखते ही देखते सारी सोल्जर्स ऊपर अटैक कर देता है। फिर पैर टूटने के कारण अभी बड़ा सा एसिड टूट जाता है। शिव के अलग अलग हिस्से हो जाते हैं जिसके कारण एनिमल्स की अलग अलग बह जाते हैं। जीरा पानी में गिर जाती है। घाट यहाँ पर आंखें निकल जाता है और सोल्जर्स को लेकर और शीला को बचाता भी नहीं है। भी टैगोर की नजर सिर्फ पड़ती है और वहाँ से कहता है कि चलो अब तो हमारे साथ चलो, लेकिन वह किसी मना करती है, लेकिन उनकी जान बचाने के लिए वह भी आधे लोगों के पास ही आ जाती है। ये दिया गौर शिरा को देखते हुए मैंने इसको अली की याद आती है, जहाँ हम एलियन पीछे इसको देखते हैं। इन दोनों को भी चीज का दुख था कि फैमिली मेंबर वापस भी आ पाएंगे या नहीं आ पाएंगे। एलिसन चाहती है कि तुम टेंशन मत लो, सब कुछ जल्दी ठीक हो जाएगा। यहाँ तो पीछे से भी वेतन के ख्यालों में ही डूबे हुई थी। यह बात एली को पता चल चुकी थी। पीछे से आप वेतन के जैसा भी करने की कोशिश करती है, इसी के कारण जैसे वह हमेशा सोचती है वैसे ही नहीं सोती। यहाँ पर मैंने है वह सिर्फ और शरा को काफी दूर से एक बीच दिखाई देता है। अधिकारी ने काफी स्पीड के अंदर अपने और उस बीच तक पहुंच जाते हैं, जहाँ पर मौका देखते ही शेर वहाँ से भाग निकलती है, लेकिन दिया को उसे पकड़ लेता है। दूसरी तरफ गर्निया अपने सोल्जर्स के साथ में और एनिमल्स को भी बंदी बना लिया था और इसी के साथ में न्यूज सिर्फ बना ली थी। यहाँ पर शीला की त्रुटियां को पता चलता है। यहाँ पर घर जाने का एक रास्ता है जहाँ पर मैं नहीं कहता है कि अगर उस राशि तक पहुँचना है तो हमें भी एक ही जरूरत पड़ेगी, लेकिन तभी यहाँ पर मैंने को दूसरे एनिमल्स मिलते हैं। यह आईडी एक्टिव डायरेक्टरी मेरी बात नहीं कर पा रहा था और इनसे जो बात करता है उससे था, यानी कि सेट में इतना टैलेंट था कि वहाँ से दूसरे एनिमल्स लैंगिक समानता तथा दिमाग खराब होने पर शिरा को अभी भी समझा जाता है कि गढ़ बहुत मतलब यह तो उसके साथ में मत रहो, बस तुम्हारा इस्तेमाल करना चाहता है, इससे अच्छा तो तुम हमारे साथ रहो। त्रिशरा कहती है कि तुम अपने ग्रुप के साथ क्यों नहीं रहते, तो यह को क्या था, ये बहुत लंबी कहानी है। कोड आपको क्या है कि मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि तुम भी अकेली रहती है, वह इससे अच्छा होगा कि तुम हमारे साथ में रहो। यहाँ पर मैं नहीं बाकी सारे हाइड्रेट से मिले प्लान बनाता है और सोचता है कि कैसे अब हम गढ़ की शिव को चोरी करेंगे भी। यहाँ पर सिरम मौका देखकर भाग जाती है, उसी घाट के पास जाती है, लेकिन अगर तो उल्टा सीधा क्यों पर भड़क जाता है। भी कहता है कि तुम भाग कैसी कई मुश्किलों की कोई बात नहीं सुनता और कहते हैं कि तुम बहुत कमजोर हो चुकी है तो तुम्हारी पोजीशन आप किसी और को दे दी गई है। ये दूसरी तरफ हरेक की पूरी टीम ने गढ़ के सोल्जर्स को मैंने प्लेट करने के बारे में ठान ली थी, इसी कारण वहां से कुछ डायरेक्टली इसके ऊपर बैठे सुनना शुरू कर देते हैं और हरेक की एक टीम गठित को दिखाई देती है। इसके बारे में गलत सोचता है कि ये लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं तो फिर हम पीछे क्यों रहेंगे, इसी कारण को अपने सारे सोल्जर्स को और के लिए किया जाता है। लेकिन असल के अंदर तो यह मैंने कई प्लान था, यह चीज से मेंढक और सिर्फ भागने लगते हैं और सभी गढ़ की बनाई हुई छिपे पहचानते हैं, लेकिन पीछे रह जाता है। वह भाग्य आने वाला होता है। विनिश आपको रोकने की पूरी कोशिश करता है कि शीला को यह इंस्ट्रक्शन मिले थे कि अगर उसने शेर को नहीं मारा तो गुड इसे मार डालेगा। इसी कारण शिरा यहाँ पर डाटा को नहीं छोड़ती तो डेट को शीला को सफल समझा जाता है कि देखो यह तुम्हारा फायदा उठाना चाहता है, यह तुम्हें गुलाम बनाकर रखेगा तो हमारे साथ चलोगे। काट मिश्रा बात मानी जाती है, वह है को छोड़ देती है लेकिन डेंगू के साथ नहीं जाती थी। वह गढ़ का ध्यान भटकाती और उसे नीचे गिरा देती है। अब तो गुट को बहुत गुस्सा हो जाता है, वह शीला का गला पकड़ लेता है और कुछ पीस करके वह मैनी को जान से मारना चाहता था। यहाँ पर हम प्रति लुइस को देखते हैं, लेकिन इस बार पीछे उसके साथ में नहीं थी बल्कि टीचर्स तो यही था और उसकी फ्रेंड्स के साथ में थी। बीच इसको सही नहीं लग रहा था क्योंकि यह लोग कुछ शॉर्टकट वाले दोस्तों से जा रहे थे जो कि खतरनाक व्यक्ति थे और अश्लील के अंदर यही होता है। वह माउंटेन वासे किट शुरू कर देते हैं। कभी यहाँ पर बाकी में पीछे से पूछते हैं कि रोज तो तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है ना, तो उसके साथ में क्यों नहीं हो, तो पीछे से कहती है कि नहीं नहीं वह तो बस ऐसे ही है, वह उससे कुछ पसंद पसंद नहीं करती। तब यहाँ पर लुइस सामने निकलकर आ जाता है। इस चीज को इस बात से बहुत बुरा लगता है कि लुइस को सारी बात पता चल गई। पिचस को इस चीज से भी डर लग रहा था कि यहाँ कुछ सही नहीं है। देखते ही देखते हैं यहाँ पर सारे माउंटेन करने लग जाते हैं। इनमें के लिए तो यह adventure था, लेकिन टीचर्स को इस बात की बहुत गुस्सा आ जाता है कि आज उनमें से किसी न किसी की जान चली जाती, इसी कारण वह गुस्सा होगी चली जाती है। यहाँ पर स्थित एक पोजन बेरी खा लेता है जिसके लिए उसे मना किया गया था और अब सभी उसे संभाल रहे थे। ये लोग रास्ता तय करते हुए इसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां भी हर जगह इंट्यूशन हो रहा था, इसलिए उनके चक्कर के अंदर सभी को अच्छी चीज दिख रही थी। तभी यहाँ पर एकदम से मैंने उनकी जान बचा लेता है, नहीं तो यह सभी साइड पर बैठे हुए एनिमल के शिकार हो जाते हैं। यहीं पर हमें इसे स्कूलों को भी देखते हैं।
और इसे भी नियोजन होना शुरू हो जाता है कि यहाँ पर उसे वन मिनट मिल रहा है, लेकिन असल के अंदर स्कूल के पास तो पूरा मैप यहाँ पर ज्ञानी अभी भी अपनी एक पेट प्रैक्टिस को बुला रही थी, जिसे सभी देखकर हंसने लग जाते हैं और कहते हैं कि कृष्ण या फिर किसी बुलाती रहती है। अब यह सभी एनिमल्स ही पृष्ठ पर पहुँच चुके थे, लेकिन असल के अंदर तो यह ब्रिज ग्लास टूट चुका था। मैंने को यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखा देता, उसे समझ में नहीं आता कि आखिर उसकी फैमिली कहाँ गई होगी। तभी उसे पीछे उसकी आवाज से आने लगती है। मैं को कुछ समझ में आ जाता, तब तक हमें पता चलता है कि यहाँ पर तो घंटे पहले ही पहुँच चुका है। उसने पीछे इसको अपने पास में रखा है, पीछे से पूरी फैमिली को कहता है कि अब तुम यहाँ तो नहीं तो मैसेज नहीं छोड़ूंगा। गर्ड की बात मानते हुए मैंने ऑलरेडी वहाँ पर जाते हैं, जिसके बाद में गर्ड के सारे गुर्जर से लिपट कर लेते हैं। मैंने कहते हैं कि अगर तुम्हें बदला लेना है तो मुझसे लोग, लेकिन तो इन्हें कुछ भी मत करो। अब धीरे धीरे करके ही सभी को पानी में फेंकने वाले थे। अब टाइम सेट पुरानी कार देखिए, अब तो बहन अपने जलवा दिखा दिया था। वह प्रोसेस को बुलाती है। प्रशिक्षण स्थल की आंतरिक ब्लू व्हेल थी, यानी कि डबरानी तो बच चुके थे और ब्लू व्हेल की वाटर अटैक के कारण धीरे धीरे सारी सोल्जर्स भी करने लग गए थे। यहाँ पर मैंने की रस्सियां टूट चुकी थी, इसी के साथ में टीचर्स रैली भी टूट जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर गलती बहुत अच्छी खासी फाइट करता है, उसे उठाकर बहुत दूर फेंक देता है, लेकिन इस लड़ाई के चक्कर के अंदर मैंने ऑलमोस्ट गिरने ही वाला था कि तभी प्रेशर साथियों से बचा लेता है। घर जाकर सीधा उसी रिलेशन वाले आइलैंड पर गिरता है जहां उसे एक भी मिलती है। असल के अंदर वह सारे एनिमल मेल के गठन को मार चुके थे। अब जब यह सारे एनिमल्स एक साथ वापस मिल चुके थे, जहां पर शराब पीने के साथ रुकने का सोचती है, इजी लुइस से माफी मांगती है कि मुझे माफ कर दो, तुमसे अच्छा दोस्त कोई भी नहीं हो सकता है, क्योंकि लुइस ने ही टीचर्स की जान बचाई थी। गोल्ड के पैर पर एक आइस क्यूब मार के जो कोई भी आगे नहीं आया था, तब हुई सी था जिसने स्पीड मैनुअल रैली की जान बचाई थी। लेकिन अब आखिर इनके पास तो रहने के लिए कोई भी जगह नहीं थी। तभी यहाँ पर प्रेस यानी कि वही ब्लू व्हेल इस दायित्व को काफी दूर धकेल के लिए जाती है और यहाँ पर इन सबको हृदय को मिलते हैं। इसी के साथ इन सारे एनिमल्स को रहने की एक नई जगह मिल चुकी थी। मूवी की लास्ट में हम लोग इस पहल को देखते हैं। मैं आपको फॉलो करते हुए ही बीच पर पहुंचता है, जहां पर हर जगह बहुत सारे नट मिनट तक यह इसको मिनट्स को देखते हुए पागल हो जाता है। नोट्स के अंदर स्विमिंग करता है, उनमें खाता है और खिलता भी है। तब जाकर स्कूलों को अपनी आंखों के सामने एक बहुत बड़ा मिनट मिलता है, जिसे वह लेना ही चाहता था। तभी कि स्कूलों की उसे मना करता और कहता है कि लाल मिर्च बहुत बुरी बला है, तुम इससे मतलब तुम्हारे पास क्या खाने के लिए बहुत कुछ है। यह स्कूलों को समझा जाता है, लेकिन फिर भी इसका लालच साथ बड़ा हो जाता है और यह बड़ी सिगरेट पास रख लेता है, जिसकी बहुत ही पूरी की पूरी जगह पानी के अंदर तब्दील हो जाती है। ना तो यह जगह बचती है, ना ही कोई नट बचा है, न कोई स्कूल बचता है। बचती है तो सिर्फ एक बंजर जमीन, जिसके बाद जो यह वर्ल्ड बहुत तेजी से चिल्लाता है। आपको की बेवकूफी के कारण यह विस्फोट भी उसके पास कुछ नहीं बचा। इसी के साथ में गाइड सीरीज का ये फोर्थ पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। तो आप सभी लोगों को यह मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इसके शिफ्ट में, तब तक के लिए टाटा।